बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं मुदस्सिर साही एडवोकेट और आप देख रहे हैं Legal Issues। आज का जो लीगल इशू हमने डिस्कस करना है वो ये है स्टे मैटर। property के केसेस में आमतौर पे होता है कि स्टे ले आते हैं, मैं मकान की कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ, दीवारें खड़ी हैं, मिस्त्री लगे हुए हैं जनाब हमारे, दूसरी पार्टी गई है और जाके अदालत में वो केस करके तो स्टे, ये देखें जी स्टे, आप कुछ नहीं कर सकते, स्टेटस को हो गया, जहाँ पे काम है उधर ही रुक जाता है। अच्छा ये देखें मैं स्टे ले आया हूँ, आप इस property को बेच नहीं सकते, गिफ्ट नहीं कर सकते, अब मुझे मजबूरी है, मैंने अपनी property बेचनी है और ये स्टे ले आए हैं कि आप सेल ही नहीं कर सकते, property मेरी है, बेचना मैं चाह रहा हूँ, मुझे पैसों की ज़रूरत है, स्टे आ गया जी अदालत का, आप बेच नहीं सकते। बेचूँगा, स्टे आया हुआ है, स्टे की वायलेशन करूँगा, जेल जाऊँगा, मेरे पे कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग लग जाएँगी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग शुरू हो जाएँगी, सज़ा हो सकती है उसमें मुझे। करे क्या बंदा, उसके पास क्या रेमेडी मौजूद है, कहाँ पे जाएगा? स्टे हो जाए तो उसको ख़त्म करवाने के लिए आप क्या तगोदो कर सकते हैं? क्या स्टे की दो अकसाम हैं, यानी दो तरह से आपको अदालत रोक सकती है ना। वैसे तो स्टे पे मेरी बड़ी डिटेल्ड एक वीडियो मौजूद है, स्टे आर्डर क्या होता है। तो अब आप आज की वीडियो में ये बात कर रहे हैं कि अगर स्टे हो गया तो फिर आपको क्या एफर्ट्स करनी है। नॉर्मली दो तीन चीज़ें ज़हन में रखें। स्टे इस चीज़ पे ग्रांट किया जा सकता है, कोर्ट देखती है कि बंदे ने केस दा, दाखिल किया जनाब, केस के साथ उसने दरख्वास्त लगा दी है, सीपीसी की जनाब दरख्वास्त है, आर्डर 39 रूल 1 एंड 2 की नॉर्मली लगाई जाती है, सेक्शन 151 की भी सीपीसी की कोर्ट की पावर्स होती हैं, इनहेरेंट पावर्स होती हैं उनके। 199 की जुरिस्डिक्शन में बाद दफ़ा हाई कोर्ट भी स्टे कर देती है। दो तरह से आपको रोका जा, मिसाल के तौर पर कहा जा सकता है मैंडेटरी इंजंक्शन कि ऐसा करें, या आपको रोका जाता है किसी काम से जिसे नॉर्मली समझा जाए स्टेटस को कर दिया कि एज इट इज़ जैसी ये है, प्रोहिबिटरी इन नेचर होता है। तो प्रोहिबिटरी जो होता है वो रोक दिया जाता है काम से। जब रोका जाता है तो बड़े मसाइल खड़े हो जाते हैं, परेशानियाँ। और जनाब हमने तो शटरिंग की हुई है मकान की, और शटरिंग के पैसे पड़ रहे हैं, इधर स्टे हो गए, तो बंदा ना आगे ना पीछे, तो ये टेंशन हो जाती है इस किस्म का। फिर कोर्ट स्टे कर दिया जनाब कोर्ट ने, बाद दफ़ा इंटरम स्टे होता है। इंटरम का मतलब आर्जी है, कुछ देर के लिए। नॉर्मली अदालतें जो है इंटरम स्टे जो है पंद्रह दिन से ज़्यादा नहीं करती, शॉर्ट दो चार दिन, दस दिन, सात दिन, पंद्रह दिन से ज़्यादा आमतौर पे कोर्ट्स नहीं करती, कोशिश करती हैं कि पंद्रह दिन से कम कम हो। एनी हो इंटरम कर दे, या फिर बाद दफ़ा परमानेंट भी हो जाता है कि हमेशा के लिए बाज़ ममनू रहें, इस किस्म का स्टे भी फाइल किया जा सकता है। एनी हो कोई दरख्वास्त देता है, उस दरख्वास्त में जनाब जज साहब आपको स्टे कर देते हैं कि आपने ये मकान नहीं बनाना। नॉर्मली उसकी जो एप्लीकेशन होगी उसकी रीजंस ये होंगी। पहली चीज़ तो ये उसने बयान हल्फी साथ लगाया होगा, एफिडेविट लगाया होगा कि एफिडेविट का मतलब होता है कि कसम खा के बंदा कहता है, हल्फन बयान करता हूँ कि ये जो मैं बातें कर रहा हूँ सच हैं और मेरा बड़ा नुकसान हो जा रहा है।
कोर्ट को चाहिए कि एक शरीफ शहरी आया, आगे कस्में उठा रहा है और हलफ दे रहा है, तो उसकी बात पे तो भरोसा करना चाहिए ना। लेकिन अनफॉर्चुनेटली शरीफ शहरी जो है आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, सारे ही झूठ के दर पे हैं। बहरहाल एक असूल यही होना चाहिए कि एतमाद करना चाहिए शहरी जब हलफ दे रहा है, एफिडेविट दे रहा है, झूठा एफिडेविट क्यों देगा? तो वो अलहदा बात है कि हम मिन हैसल कौम ही बिगड़े हुए हैं, झूठ बोलने में आर महसूस नहीं करते। कोर्ट ने देखना है कि इसने एफिडेविट बयान हल्फी साथ लगाया हुआ है, फिर ये इस वजह से मांग रहा है स्टे कि सर फ़ौरन स्टे दे दें इस property पे, अदर इस property पे मेरा राइट है, अदरवाइज इस बंदे ने property बेच देनी है, इसने ज़ाया कर देनी है, इसने जला देनी है, इसने डिस्पोज ऑफ कर देनी है, इसने कब्ज़ा किसी और को दे देना है। ये रीजंस हो सकती हैं। फिर कोर्ट कहती है कि आप ऐसा करें, इसकी हैयत को तब्दील ना करें, इसकी शेप को चेंज ना कर दे, इसकी मलकियत को चेंज ना करे, इसके कब्ज़े को चेंज ना करे। कर दिया तो मेरा इरिपेयरेबल लॉस हो जाना है, जो रिपेयर नहीं हो सकता, इतना ज़्यादा नुकसान हो जाना है मेरा। अब ये बातें करके तो जज साहब को बहुत जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है ये बातें करने के लिए, बस आपने एप्लीकेशन देनी है और ये बातें इनमें से कुछ बात होनी चाहिए कि जज साहब कहें वाकई। दो चीज़ें फिर मज़ीद जज साहब देखेंगे, एफिडेविट इसने लगाया हुआ है, फिर इसका इरिपेयरेबल लॉस हो रहा है। दो चीज़ें मज़ीद जज साहब ये देखेंगे कि इनका बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस, ये जैसा बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस ये देखा जाएगा। मैं आगे शोर मचा रहा हूँ, स्टे कर दो जनाब, स्टे कर दो तो मेरा नुकसान हो जाएगा, ये देखें ये नुकसान होना है मेरा। जज साहब ने देखना कि अच्छा तुम्हें स्टे दे देता हूँ तो सपोज तुम्हें स्टे नहीं मैं देता तो तुम्हारा नुकसान इतना होगा, अगर मैं स्टे दे देता हूँ तो जिसके खिलाफ स्टे दे रहा हूँ उसका कितना नुकसान होगा। सपोज तुम्हें एक लाख रुपए का नुकसान हो रहा है, अगर मैं स्टे दे देता हूँ तो दूसरी पार्टी को दस लाख का नुकसान होने का अंदेशा है। उसने वो जो गोदाम जिसके पर कह रहे हो कुछ ऐसा काम ना करें, उसके अंदर सब्जियां पड़ी हैं वो सारी गल सड़ जाएंगी अगर मैं स्टे दे दी। जज साहब ने बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस देखना है कि किसकी फेवर में है, फिर वो देख के कि लॉस ऐसा तो नहीं है एक को लॉस से बचाने के लिए दूसरे को ज़्यादा नुकसान उसका कर दिया जाए, तो बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस देखना है कि किसी का ज़्यादा नुकसान ना कर दें, किसी का थोड़ा फ़ायदा करने में। दूसरी चीज़ जज साहब ने ये देखनी है कि प्राइमा फेसाई इनका केस बज़ाहिर इनकी फेवर में जाएगा। कल कोई केस का फैसला बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि प्राइमा फेसाई गुड आर्गुएबल केस है इनका, इनकी फेवर में होने के चांसेस हैं। ये दो चीज़ें जज साहब नोट करेंगे फर्दर। तो एक उसका एफिडेविट लगा होगा, दूसरा ये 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 नुकसान ऐस ये आगे बेच देगा, मुझे ये डर है, ज़ाया कर देगा, कब्ज़ा दे देगा, ये कर देगा, वो कुछ ऐसी चीज़ें जो खदशात हैं, और साथ ये दो चीज़ें जज साहब देखेंगे। फिर जज साहब स्टे ग्रांट कर देंगे। जज साहब स्टे ग्रांट कर देते हैं।
आप परेशान हो जाते हो कि मेरे खिलाफ स्टे ले आया ये, तो जाएं उसी कोर्ट में, उसी कोर्ट में जाके, मैंने अर्ज़ किया कि नॉर्मली जो इंटरम स्टे है वो पंद्रह दिन से ज़्यादा नहीं होता, दो तीन दिन का जो स्टे दिया, आप जाएं कोर्ट के अंदर पेश हों और जज साहब को रिक्वेस्ट करें कि सर इसको फर्दर एक्सटेंड ना करें, आपने तीन दिन का स्टे दिया था, इसको एक्सटेंड नहीं करना आपने। वो पूछेंगे क्या वजह है, तो उनके बताएं, उन्हें बताएं वजह यह है कि ये केस आ, हमारी फेवर में है, असल में ये ये चीटिंग कर रहे हैं, इस वजह। फिर जज साहब की डिस्क्रिशन है, वो चाहें एक्सटेंड करें, चाहें तो ना करें। जज साहब सपोज़ फिर एक्सटेंड कर देते हैं, आपके पास वो आर्डर आ जाता है कि जज साहब ने एक्सटेंड कर दिया, आप नाराज़ हैं इस चीज़ पे, आपका काम है उसके उस जज साहब से उलझे ना, जज साहब ने स्टे ग्रांट कर दिया या जज साहब ने रिफ्यूज़ कर दिया, डिसमिस कर दिया आपका, और आपको फिर गिला जज साहब पे, दोनों सूरतों में आपने उसको आर्डर को लेना है, मुसद्दका नकल लेनी है उधर से लेके, तो आपने डिस्ट्रिक्ट जज साहब, उससे बड़ी अदालत सेशन कोर्ट होती है ना, और सिविल केसेस को जब डील करे सेशन कोर्ट तो इसे कहते हैं डिस्ट्रिक्ट जज साहब, तो डिस्ट्रिक्ट जज साहब के पास चले जाना है, सिविल जज का फैसला लेके डिस्ट्रिक्ट जज साहब के पास जाना है, उधर जाके चैलेंज करना है कि ये देखिए इन्होंने आर्डर किया, मुनासिब आर्डर नहीं है। सपोज़ उधर से आपको जो आर्डर होता है पसंद नहीं आता, आप हाई कोर्ट चले जाएं, हाई कोर्ट के अंदर जाके उसको चैलेंज करें कि ये ये मैटर है और ये बनता नहीं है किसी सूरत में भी, हाई कोर्ट आपको रिलीफ देगा। यानी आपके पास ऑप्शन मौजूद रहते हैं। ऐसा नहीं कि एक दफ़ा जज साहब ने कोई लकीर लगा दी है कि स्टे करता हूँ तो वो हो गया, दायमी स्टे हो गया, ऐसा नहीं होता। जब भी वो इंटरम स्टे जज साहब करें, वक्ती तौर पे करें या परमानेंट करें हमेशा, दोनों सूरतों में वो दरख्वास्त का फाइनल, जो स्टे की दरख्वास्त है उसका फाइनल फ़ैसला कर दें या आर्जी फ़ैसला भी चल रहा है, आर्डर शीट चल रहा है, दोनों सूरतों में आपके पास इख्तियार रहता है कि आप उसे अगली अदालत, उससे अगली अदालत के पास रुजू करें और जाके उसको चैलेंज करें, उसको ख़त्म करवा सकते हैं। आप अदालत से ना उलझें, आप पार्टी से ना उलझें, लेकिन कानूनी तरीके से इसको टेक्निकल तरीके से हैंडल करें, इंशाअल्लाह आपको रिलीफ मिलेगा। हो सकता है कि आपने कुछ ना कुछ ये जो स्टे ले आते हैं जल्दी जल्दी से property पे, इसके बारे में कुछ ना कुछ सीख लिया हो। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे साथ रहिए। अगर चैनल अच्छा लगे इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोज़ अच्छी लगती हैं इनको दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। Thank you very much.